Steel authority of India limited issco steel plant के लिए निकाला है वैकेंसी। चलिए डिटेल में समझते हैं। यहाँ पर डेट दिया हुआ है और यहाँ पर एडवर्टीजमेंट नंबर दिया हुआ है। नॉन एग्जीक्यूटिव और एग्जीक्यूटिव दोनों के लिए निकाला है। तो सबसे पहले समझेंगे नॉन एग्जीक्यूटिव के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं सबसे पहले एग्जीक्यूटिव के लिए दिया हुआ है और नीचे में दिया हुआ है नॉन एग्जीक्यूटिव के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं नॉन एग्जीक्यूटिव लिखा हुआ है। यहाँ पर देखिए स्पष्ट में लिखा हुआ है नॉन एग्जीक्यूटिव। और सबसे पहले समझेंगे एस थ्री के लिए, ठीक है, एस थ्री ग्रेड के लिए। और एस थ्री ग्रेड के लिए टोटल तिहत्तर नंबर ऑफ पोस्ट है और यहाँ पर देखिए डिटेल में दिया हुआ है। मैकेनिकल के लिए बीस सीट है, मेटलर्जी के लिए चौदह सीट है, इलेक्ट्रिकल के लिए बीस सीट है, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए पाँच सीट है और केमिकल के लिए पाँच सीट है, सिविल के लिए पाँच सीट है और सिरामिक के लिए चार सीट है। और यहाँ पर देख सकते हैं टोटल जनरल के लिए सत्ताईस है, एससी के लिए उन्नीस है, एसटी के लिए पाँच है और ओबीसी के लिए उन्नीस है, ओएच के लिए यहाँ पर देख सकते हैं तीन और यहाँ पर एचएच के लिए यहाँ पर ग्यारह सीट है और ईएसएम के लिए दस है और टोटल तिहत्तर हो गया। क्लियर हो चुका होगा। और नीचे में यहाँ पर जो लिखा हुआ है इसको आप पढ़ लीजिएगा, इंक्लूड्स बैकलॉग वैकेंसी, यानी कि बैकलॉग वैकेंसी को भी इंक्लूड किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सभी को आपको पढ़ लेना है। अब चलते हैं आगे। आगे यहाँ पर देखिए एस वन ग्रेड के लिए यहाँ पर एस वन ग्रेड लिखा हुआ है, तो एस वन ग्रेड का समझ लीजिए। एस वन ग्रेड के लिए यहाँ पर देख सकते हैं चालीस सीट है टोटल। और यहाँ पर डिसिप्लिन आप यहाँ पर समझ लीजिए, फीटर के लिए तेरह सीट है, इलेक्ट्रीशियन के लिए दस सीट है, टर्नर के लिए पाँच सीट है, वेल्डर के लिए दो सीट है और हेवी व्हीकल ड्राइवर के लिए दस सीट है। तो क्लियर है, जनरल में छः सीट है, एससी के लिए ग्यारह सीट है, एसटी के लिए नौ सीट है, ओबीसी के लिए चौदह सीट है और ईडब्ल्यूएस के लिए नहीं है और ओएच के लिए नहीं है, पीडब्ल्यूडी में ओएच के लिए नहीं है, एचएच के लिए है और ईएसएम में छः है, टोटल चालीस हो गया। और जो भी आप सेल का जो जानते हैं रूल नियम जो जानते हैं वही है, जो आपको एज रिलैक्सेशन मिलता है वो सब कुछ मिलेगा। और एज अट्ठाईस साल जनरल में। और यहाँ पर देखिए ये कौन सा है, यहाँ पर थोड़ा सा समझ लीजिए।
Name of the post operator cum technician boiler operation, boiler के लिए अलग से दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर तेरह सीट है, नंबर ऑफ पोस्ट कितना है बॉयलर के लिए तेरह है, जनरल के लिए दो, एससी के लिए सात, एसटी के लिए दो और ओबीसी के लिए यहाँ पर दो और यहाँ पर ओएच के लिए एक दिया हुआ है, ईएसएम के लिए एक दिया हुआ है। और attendant cum technician boiler operation S one के लिए यहाँ पर देखिए नंबर ऑफ पोस्ट सात है और यहाँ पर जनरल के लिए तीन है और एससी के लिए तीन है, एसटी के लिए नहीं है, ओबीसी के लिए एक है और यहाँ पर ओएच के लिए एक है और यहाँ पर ईएसएम के लिए एक है। क्लियर हो चुका होगा। तो इस तरीके से पूरा डिटेल आप इधर में पढ़ सकते हैं, क्या क्वालिफिकेशन है, रिजर्वेशन जो मिलता है वो सब कुछ मिलेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इधर में आपको रोक लेना है। देखिए एलिजिबिलिटी है, देखिए तो यहाँ पर सबसे पहले ये तो ऑफिसर ग्रेड का है, एग्जीक्यूटिव का, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एस थ्री और एस वन के लिए नीचे में होगा। एस थ्री और एस वन के लिए नीचे में यहाँ पर अभी आया नहीं है, हाँ इधर में स्टार्ट हो गया है। यहाँ पर नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए तो यहाँ पर देख सकते हैं अट्ठाईस साल ना, यहाँ पर देखिए जनरली अट्ठाईस साल रहता है और जो S T S C, O B C और पी डब्ल्यू डी को जो मिलता है एज रिलैक्सेशन वो मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए क्या है, जनरल के लिए मार्क्स कितना होना चाहिए पचास प्रतिशत और एस टी एस सी के लिए और पी डब्ल्यू डी के लिए और डिपार्टमेंटल के लिए यहाँ पर चालीस प्रतिशत होना चाहिए, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल क्लियर है। इधर में आप पढ़ लीजिए, देख लीजिए, या फिर आप गूगल में भी सर्च करके देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए operator cum technician boiler S three के लिए यहाँ पर जो तेरह सीट है, जो पहले भी मैं बताया हूँ, तो उसके लिए एज कितना है, यानी कि तीस साल, अपर एज कितना है तीस साल, लेकिन और बाकी के लिए अट्ठाईस साल ही है। तो यहाँ पर ये आपको देखना होगा, बॉयलर के लिए तीस साल है, सब में अट्ठाईस साल है, लेकिन बॉयलर के लिए तीस साल है। तो यहाँ पर बिल्कुल आप देख सकते हैं और सबको आप अच्छा से एक बार पढ़ लीजिए। एज रिलैक्सेशन में यहाँ पर दिया हुआ है, एज रिलैक्सेशन में क्या है देखिए, five year for post sir for S C S T के लिए पाँच साल और थ्री ईयर ओ बी सी के लिए, यही तो सब कुछ में है ना, तो सब कुछ जो मिलता है एज रिलैक्सेशन वो मिलेगा। याद रखिए, आप पढ़ लीजिएगा, मैं पढ़ूंगा तो ज़्यादा टाइम लगेगा।
ठीक है, तो इतना ही था इधर में, बाकी एग्जीक्यूटिव का है। और यहाँ पर देखिए क्या दिया हुआ है, इसको आप समझ लीजिए। जैसे आपको दो साल का ट्रेनिंग पीरियड होगा तो फर्स्ट ईयर में जो ओसीटी होंगे फर्स्ट ईयर में सोलह हज़ार एक सौ रुपया मिलेगा और सेकेंड ईयर में अठारह सौ, अठारह हज़ार तीन सौ मिलेगा। और जो एस वन के लिए, एस वन ग्रेड के लिए ज्वाइन करेंगे उनके लिए फर्स्ट ईयर कितना होगा, बारह हज़ार नौ सौ और सेकेंड ईयर के लिए पंद्रह हज़ार होगा। ठीक है, तो ये क्लियर हो गया होगा और बाकी इधर में आप पढ़ सकते हैं और लास्ट में दिया हुआ होगा। अच्छा, यहाँ पर भी देखिए हाइट मांग रहा है, देखिए हाइट को भी ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर क्या है, पोस्ट, अच्छा ये तो ई थ्री ग्रेड के लिए है। यहाँ पर देखिए एस वन के लिए, यहाँ पर एस वन लिखा हुआ है ना, एस वन के लिए यहाँ पर देखिए हाइट मिनिमम यहाँ पर लिखा हुआ है, वेट मिनिमम लिखा हुआ है और फीमेल के लिए इधर में लिखा हुआ है। लेकिन किसके लिए है, हाँ ये भी देखिए ये किसके लिए है, ई थ्री असिस्टेंट मैनेजर और बी ओ ई यहाँ पर लिखा हुआ है और एस थ्री भी लिखा हुआ है और एस वन भी लिखा हुआ है, है ना। तो ये सब आप पढ़ लीजिएगा डिटेल में, उसके बाद आपको फॉर्म अप्लाई करना है और तैयारी करते रहिए। तो क्लियर हो चुका होगा, बाकी सब आप इधर में पढ़ लीजिएगा।